भारत माता की जय, सनातन धर्म की जय। वर्तमान में दो मुद्दे बहुत ही ज्वलंत हमारे सामने खड़े हैं और हर जगह, हर शहर में, हर राज्य में चर्चा का विषय है। एक है आप पार्टी के समाज कल्याण मंत्री राजेंद्र पाल गौतम के द्वारा दिया गया एक बयान और दिल्ली जैसी महानगर में एक सभा के अंदर कुछ लोगों के सामने हिंदू देवी देवताओं के मंदिर न जाने की शपथ दिलवाई जाती है। साथ ही कांग्रेस के नए अध्यक्ष श्रीमान mallikarjunkadge के द्वारा पुनः हिंदू सनातन धर्म को लेकर के दिया गया विवादित बयान। कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कह रहा है, विषय यह नहीं है किसी ने हमारे धर्म के बारे में ऐसा क्यों कहा, उसका इतना हिम्मत कैसे हुआ या किसी ने इतनी हिम्मत क्यों जुटाई। वजह के पीछे जानना यह आवश्यक है, यह सब क्यों हो रहा है। एक हिंदी फिल्म आती है जो कि रामायण पर आधारित है, जिसका नाम है adipurush, जिसके अंदर बाहुबली से बहुचर्चित हुए एक प्रख्यात अदाकार प्रभास, साथ ही उस फिल्म के लेखक, डायरेक्टर, जिन्होंने रामायण पिक्चर को एक आज के वास्तविक रूप से हटाते हुए एक अलग ही रीति से, अलग ही दृश्य में राम भगवान को, जो उनका सौम्य रूप है, कोमल स्वरूप है, जो उन भक्तों की और सनातन धर्मियों की उनके प्रति आस्था है, जिस रूप में देखना चाहते हैं, उसे पूर्ण रूप से परिवर्तित कर दिया गया। हनुमान जी को मुगल के रूप में दिखाया गया, जिसका कि पूरे भारतवर्ष में पुरजोर से साथ में उनका विरोध किया जा रहा है। लेकिन क्या वजह है कि हर कोई सिर्फ हिंदू धर्म को ही टारगेट करके उसके ऊपर ही फिल्म बनाता है या हिंदू धर्म के देवताओं के खिलाफ ही बोलने की हिमाकत कर पाता है? यह हिम्मत कौन देता है उन्हें? इसके पीछे वजह है धर्म प्रेमी जनता, सनातन धर्म से प्रेम करने वाले, जिन्होंने सिर्फ खामोश रहना सीखा है, विरोध करना हमारे सिद्धांतों में नहीं है। और शायद यही वजह है कि आज इस प्रकार के लोग इस प्रकार की हरकतें कर जाते हैं। इतिहास गवाह है दोस्तों, इस देश में उसी का हक चला है, उसी के चली है जिसके पास शक्ति रही है। इस देश में किसी मुगल ने, अफगानियों ने या ब्रिटिशों ने कब्जा नहीं किया था, नहीं शासन किया था।
हम जैसे सनातनियों के बीच में घुसे हुए गद्दार जो उनका साथ दिया और उन्हें ताकत मिली, शक्ति मिली और हमारा दमन हुआ। आज पुनः भारतवर्ष उसी दिशा में जा रहा है। ये कुछ मुट्ठी भर लोग जो कि समाज के ठेकेदार बन के हमारे बीच में घुसते हैं और सनातन धर्म का विरोध करते हुए हमारे सामने ही हमारे देवी देवताओं का मखौल बनाते हैं और हम खामोश रह जाते हैं। सोचना यह है कि दोषी वो हैं या दोषी हम हैं। दोषी हम हैं क्योंकि हमें नहीं उन्हें छूट दी। एक क्षेत्रीय पार्टी देखते ही देखते राष्ट्रीय पार्टी में तब्दील हो जाती है। बिना सोचे समझे चंद्र प्रलोभन लेकर के हम लोग एक ऐसे व्यक्ति का चुनाव कर देते हैं जो कि हमारे ही सनातन धर्म को गाली देता है। दोषी वो हुआ या दोषी हम हुए, सोचना यह है। और आज भी वक्त है दोस्तों, आज भी अगर सनातन धर्म के प्रेम करने वाले, उस धर्म को मानने वाले अगर नहीं जागरूक हुए और नहीं जागे तो इन जैसे चंद मुट्ठी भर लोग इस देश से सनातन धर्म को खत्म करने का जो बीड़ा उठा चुके हैं उसे करने में सफल हो जाएँगे। आज बहुत बड़ा विषय नहीं है, हम करोड़ों की संख्या में हैं और ये मुट्ठी भर लोग हमें दबाने का प्रयास कर रहे हैं। दिल्ली में सनातन प्रेमियों के बीच में उस व्यक्ति के द्वारा इतना बड़ा उद्बोधन किया गया और जनता खामोश रही।
मैं राम और कृष्ण को ईश्वर नहीं मानूँगा और ना ही उनकी कभी पूजा करूँगा। मैं गौरी गणपति आदि हिंदू धर्म के किसी भी देवी देवताओं को नहीं मानूँगा।
यही खामोशी उनकी ताकत बनी और आज वो क्षेत्रीय पार्टी से राष्ट्रीय पार्टी में तब्दील हो गए। वो खड़गे साहब कांग्रेस के अध्यक्ष, उन्होंने खुला सनातन धर्म के ऊपर कटाक्ष किया, लेकिन कोई विरोध नहीं हुआ।
साढ़े चार कदम नहीं चले और हमको पूछ रहे क्या किए। और ऐसे मोदी जी को अगर और शक्ति मिलेगी देश में तो समझो फिर इस देश में सनातन धर्म और आरएसएस की हुकूमत आएगी।
यही बाहुबली फिल्म का अदाकार प्रभास और डायरेक्टर और लेखक मजे से फिल्म बना रहे हैं। उन्हें पता है हिंदू कुछ नहीं करेगा, कुछ वक्त के लिए चिल्लाएगा, उसके बाद वही लोग आकर के सिनेमाघरों में हमारी फिल्म को हिट बनाएँगे।
ये लोग हरकतें करते ही इसलिए हैं ताकि उनकी पिक्चर का एडवर्टाइजमेंट हो, उनका विज्ञापन हो और लोग ये देखने के लिए जाए कि आखिर फिल्म में है क्या, क्यों इतना बवाल मचा हुआ है। और यही उनकी स्ट्रेटजी है जिसको हम पढ़ नहीं पाते हैं। क्या आवश्यकता है जब एक हांडी में चावल पकता है, पूरा चावल नहीं देखा जाता, माथे कण देखा जाता है। जब हमने उसके टीजर में देख लिया कि हमारे राम का, हमारे हनुमान जी का, हमारे देवताओं का माखोल बनाया गया है, तो फिल्म देखने जाने की हिम्मत या फिल्म जाने का तो साहस एक हिंदू कभी कर नहीं सकता, हिम्मत कर नहीं सकता। हमें उन्हें जवाब देना होगा और जवाब देने का बेहतर तरीका यही है, उनका सोशल बायकॉट हो। जिस धरती पर वो खड़े हैं, जिस अधिकार से, जिस हक से आपने उन्हें उस जगह बैठाया था, उनके नीचे कारपेट खींचने का हक भी उन्होंने आप ही को दिया है और ये फर्ज अब आपको निभाना है, ताकि आने वाले समय में इतिहास के पन्नों पर एक ऐसी बात लिख दी जाए कि आने वाले समय में कोई भी व्यक्ति किसी धर्म का हो, संगठन का हो, इस प्रकार की हिमाकत करने के पहले, हिंदू धर्म के कहने के पहले या हिंदू धर्म के सनातनियों के धर्म के पहले कहने के पहले एक हजार बार नहीं, कई मर्तबा सोचने के बाद भी ये दुस्साहस न कर पाए। हिंदू प्रेमियों, जागना हमें ही होगा। किसी पर दोष मंडित कर देने से या किसी को दोषी ठहराने से कुछ नहीं होगा। दोष हमारे अंदर हैं कि हम खामोश हैं। और इस खामोशी को तोड़ करके इनका विरोध करना होगा, इनका बायकॉट करना होगा, तो ही हमारा सनातन धर्म जीवित रह पाएगा और आदि आदिकाल से जो हमारी परंपरा चला रही हैं, इन्हें हम आगे तक चला पाएंगे और हमारे बच्चों को एक उज्जवल भविष्य का, एक अखंड भारत का, एक भविष्य के उज्जवल निर्माण का एक स्वच्छंद भारत हम दे पाएंगे। लगता है कि यह विषय मेरा उपयुक्त है और पूरे देश में जाना चाहिए, तो मैं सभी देशवासियों से निवेदन करूंगा, इसे अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और देश के संगठन में, उसकी एकता में अपना सहयोग दें। इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय, सनातन धर्म की जय।